और अगली खबर फरुखाबास से है जहाँ पर स्कूल की छट पर बच्चे जाडू लगाते वे नजर आए हैं तो फरुखाबास से इस वक्त की बड़ी खबर जहाँ पर बच्चों की हाथों में किताबों की जगए जाडू पकड़ाई गई है और चट पर इसकूल की चट पर बच्चे जाडू लगाते वे नजर आए हैं वहीं इन बच्चों का जाडू लगाते वे वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हुआ है बढ़पुर ब्लॉग के कन्या विद्याले का ये मामला है ये तस्वीरें आप देख सकते हैं जहां पर चात चात्रों के हाथ में किताब और कलम होनी चाहिए वहीं इन चात्रों के हाथ में जाडू थमाई गई है और ये चात्र स्कूल की चट पर जाडू लगाते वे नजर आ रहे हैं और इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है तो जहां एक तरफ विद्याले में च्छत पर जाडू लगाते वे नजर आ रहे हैं और इसका वीडियो सोशल मीडिया पर बारल हुआ है बड़कूर ब्लॉक के करने अपरात्मिक विद्याले का पूरा मामला है और इसी खबर पर जादा जानकारी कि इस वक्त जोड़ चुके हैं रॉबिन कपूर रॉबिन जहा बच्छों को हाथ में किताब और कलम पकड़ाई जाती है वहीं यह तस्वीर हम देख रहे हैं कि बच्छों के हाथों में जाडू है वो इस्कूल की छट पर जाडू लगाते वे नजर आ रहे हैं जी बिल्कुल मैं बता दूँ यह इस तरीके का मामला जिले में कोई पहली सब्सक्राइब करने के लिए उनके माता पिता नहीं है इससे पहले भी स्कूल में सीड़ साफ करते हुआ था अधिकारियों ने जो है नोटिस के नाम पे लीपाफ होती करी हो पूरे मामले में कोई कारवाई नी हुई इसके बाद जो है आपने स्कूल के जो जिम्मेदार ल कि आकिर बच्चों का जहां भविष्ट बनाने के लिए उनके माता पिता उन्हें स्कूल भेजते हैं वहां पर बच्चों के हाथ में कलम की जगए जाड़ू पक्लाए जा रही है पर बच्चों के हाथ में जाड़ू थमाई कही है और वो स्कूल की छट पर जाड़ू लगाते हुए नजर आ रहे हैं वहीं जिम्मेदार जो लोग हैं अधिकारी हैं जो टीचर्स हैं वो आख पर पट्टी बांद कर बैठे हुए और ये मामला क्यों एक स्कूल का नहीं है अक्सर इस तरीके के वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आते हैं जिसमें बच्चों से इस्कूल में पढ़ाई के जगए उनसे काम करवाया जाता है